राजनीति से काम तक,
सियासी गलियारों से कुर्सी तक,
नेताओं से लेकर मंत्री तक, महँगाई से गरीबी तक,
हर खबर पर रहेगी हमारी नजर। नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं kanhaiya kumar से। जी हां, क्या kanhaiya kumar कांग्रेस पार्टी से अलग हो सकते हैं? क्या कांग्रेस छोड़ने की तैयारी है kanhaiya kumar की? जी हां, दरअसल ये सवाल इसलिए क्योंकि kanhaiya kumar को कांग्रेस में शामिल हुए बीते काफी वक्त हो चुका है और ऐसे में देखा जा रहा है कि kanhaiya kumar कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी से नाराज चल रहे हैं। जी हाँ, कांग्रेस पार्टी में कोई पद kanhaiya kumar को नहीं दिया गया है, कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई है। kanhaiya kumar इस उम्मीद में थे, इस आस में थे कि शायद उन्हें कांग्रेस पार्टी का प्रवक्ता बना दिया जाएगा, शायद उन्हें कांग्रेस पार्टी में नेता के तौर पर कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा है। तो सीधे-सीधे तौर पर हम ये देख रहे हैं कि फिलहाल kanhaiya kumar जैसे नेताओं को कांग्रेस पार्टी में जो कोई जिम्मेदारी नहीं दी जा रही है, इसका मतलब है कि शायद kanhaiya kumar को लेकर कांग्रेस पार्टी नहीं सोच रही है और इसी बात से kanhaiya kumar नाराज हैं। दरअसल कांग्रेस पार्टी में एक के बाद एक लगातार नेताओं का इस्तीफा देखने को मिल रहा है। हम ये देख रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी में जो नेता हैं, कांग्रेस पार्टी के जो नेता लगातार इस्तीफा दे रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के नेता जो हैं वो लगातार पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं। तो आखिरकार पार्टी का साथ क्यों छोड़ रहे हैं, क्या वजह है, ये भी समझने की कोशिश कीजिए। दरअसल कांग्रेस पार्टी में परिवारवाद हो रहा है। कांग्रेस पार्टी का मतलब अब बन गया है राहुल, प्रियंका और सोनिया। वो कांग्रेस पार्टी जो पहले पार्टी के सभी नेताओं को लेकर साथ चला करती थी, वो कांग्रेस पार्टी जो पहले युवाओं को आगे बढ़ाती थी, जो पहले वरिष्ठ नेताओं को आगे बढ़ाती थी, और सीधे-सीधे तौर पर हमने देखा कि कांग्रेस पार्टी ने सीधे तौर पर पहले जो काम किया था वो काम अब जमीनी स्तर पर होता नजर नहीं आता है, दूर दूर तक दिखता नजर नहीं आता। जो कांग्रेस पार्टी चुनाव से पहले पोस्टर, बैनर, पैम्पलेट तमाम तरह से चुनावी, अ, प्रक्रिया को आगे बढ़ाती थी, चुनाव के लिए लगातार अपना प्रचार प्रसार करती थी, वो कांग्रेस पार्टी अब सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा ठंडी पड़ गई है, खामोश होती नजर आ रही है। इसका मतलब है कि कांग्रेस पार्टी ने काम करना बंद कर दिया है, कांग्रेस पार्टी ने प्रचार प्रसार करना बंद कर दिया। और तो और कांग्रेस पार्टी में लगातार नेताओं का एक के बाद एक जो इस्तीफा देखने को मिल रहा है, सीधे तौर पर माना जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं का इस्तीफा कहीं ना कहीं इसका मतलब है कि कांग्रेसी नेता सीधे तौर पर ये देख रहे हैं कि पार्टी में उनका कोई भविष्य नहीं है, पार्टी में उन्हें कोई बड़ी पद नहीं मिल पाएगी, बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिल पाएगी। तो सीधे-सीधे तौर पर माना जा रहा है, सीधे-सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि किस तरह के हालात आज बने हुए। तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि फिलहाल कांग्रेस पार्टी की स्थिति इतनी ठीक नहीं है जितनी होनी चाहिए थी। kanhaiya kumar का हम जिक्र कर रहे हैं कि क्या kanhaiya kumar कांग्रेस पार्टी का साथ छोड़ सकते हैं, कांग्रेस पार्टी से अलग हो सकते हैं, कांग्रेस पार्टी की राह को वो छोड़ सकते हैं, sonia gandhi से रिश्ता तोड़ सकते हैं। जी हाँ, दरअसल इस तरह की बातें हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि sonia gandhi जो हैं वो पार्टी की खराब हालत की जिम्मेदार हैं। sonia gandhi ये देख रही हैं कि पार्टी में जो जिसको चाहिए वो देना चाहिए था, वो फिलहाल नहीं दिया गया है। इसी वजह से kanhaiya kumar अब कांग्रेस से नाराज हो रहे हैं, sonia gandhi से नाराज हो रहे हैं। और यही और नेताओं का हाल है जिनमें sachinpilot हैं, गुलाम नबी आज़ाद हैं। गुलाम नबी आज़ाद एक बार फिर चर्चाओं में आ गए हैं और चर्चाओं में आने की वजह क्या है ये भी समझ लीजिए। गुलाम नबी आज़ाद जो चाहते थे दोबारा से उन्हें राज्यसभा भेजा जाए, हालांकि राज्यसभा के लिए तो sonia gandhi ने उनका नाम नहीं लिया, लेकिन उनसे यह पूछा गया कि क्या कांग्रेस पार्टी में दूसरे नंबर का आप स्थान ले सकते हैं, आप उस पर बैठ सकते हैं। सीधे तौर पर गुलाम नबी आज़ाद ने मना कर दिया। उन्होंने कहा यह पद मेरे लिए नहीं है, वो दूसरे पायदान पर नहीं पहले पायदान पर रहना चाहते हैं, क्योंकि वो पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, उन्हें अनुभव है, उन्हें राजनीति की समझ है, पार्टी को चलाया है, उनके साथ वोट बैंक है, समर्थन है, उनकी पकड़ है, और ऐसे में उन्हें निचले पायदान पर लाना ये गुलाम नबी आज़ाद के साथ बहुत बड़ा धोखा हो रहा था। इसीलिए गुलाम नबी आज़ाद ने सीधे तौर पर मना कर दिया कि भाई उन्हें पार्टी में वो जगह नहीं चाहिए। दरअसल गुलाम नबी आज़ाद ये चाह रहे थे कि दोबारा से उन्हें राज्यसभा भेजा जाए, वो ये चाह रहे थे कि दोबारा से राज्यसभा के लिए उन्हें आगे किया जाए, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। तो फिलहाल हम यहाँ पर देख रहे हैं कि kanhaiya kumar जो बहुत बड़ी उम्मीद लगाकर बैठे थे, kanhaiya kumar जो ये सोच रहे थे कि शायद कांग्रेस पार्टी जो है उन्हें प्रवक्ता की जिम्मेदारी दे सकती है, शायद कांग्रेस पार्टी उन्हें प्रवक्ता का पद दे सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। देखिए, ये वो kanhaiya kumar है जो हमेशा से सच्चाई की बात करते रहे, सच की बात करते रहे, और सीधे-सीधे तौर पर हमने देखा कि फिलहाल kanhaiya kumar जैसे नेताओं ने जिस तरह सच्चाई की बात की, जिस तरह सच्चाई के साथ वो खड़े रहे, ये सीधे तौर पर बता रहा है कि कहीं ना कहीं आज जो हालात बने हैं, आज जो स्थिति बनी है, वो सीधे तौर पर ये बता रही है कि kanhaiya kumar जैसे नेताओं को तो अब तक तो बड़ा पद दिया जाना चाहिए था। भाई kanhaiya kumar जो अपनी डिबेट के दौरान बीजेपी नेताओं की बोलती बंद कर देते हैं, सीधे तौर पर हमने देखा कि बीजेपी नेताओं को वो बोलने नहीं देते क्योंकि उनके पास कुछ बोलने के लिए रहता नहीं है। kanhaiya kumar जो रोजगार पर, महंगाई पर, शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, आ, तमाम ऐसे मुद्दे हैं, पेट्रोल डीजल पर, जिस पर बात करते रहे, तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि kanhaiya kumar जैसे नेताओं ने जिस तरह से काम किया है या kanhaiya kumar जैसे नेता जिस तरह से डिबेट करते हैं, रैली उन्होंने की है, प्रचार प्रसार किया है, इसके बहुत बड़े मायने। तो ऐसे नेताओं को अगर कांग्रेस अब नहीं पूछेगी तो कब पूछेगी। दरअसल पांचों राज्यों के चुनाव की तरफ हम थोड़ा सा पीछे चलना चाहेंगे। पांच राज्य में अभी हाल ही में चुनाव हुए और हम उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी अपनी पैठ जमाने की कोशिश कर रही थी, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी अपना दबदबा बढ़ाने की कोशिश कर रही थी।
माना यह जा रहा था कि कांग्रेस पार्टी जो है वो उत्तर प्रदेश में बहुत अच्छी सीटें निकालने की। कांग्रेस पार्टी ने जिस तरह से स्टार प्रचारकों की लिस्ट बनाई, नेताओं की लिस्ट बनाई, इधर उधर तमाम तरह से मंथन होता रहा, यहाँ तक कि माना गया भाई kanhaiya kumar उत्तर प्रदेश में उतरेंगे, रैली करते नजर आएंगे, लेकिन एक बार लखनऊ आए उसके बाद नदारद हो गए, गायब हो गए, कन्हैया को उतारा नहीं गया। दरअसल कांग्रेस पार्टी को इस बात का डर है कि अगर अन्य नेताओं को उतारा जाता है तो राहुल और प्रियंका पीछे हो जाएंगे। यही कांग्रेस पार्टी की जो समझ है, यही कांग्रेस पार्टी की मानसिकता, ये कांग्रेस पार्टी को बर्बाद कर रही है। क्योंकि कांग्रेस पार्टी में जब तक राहुल और प्रियंका गांधी खुद दौड़ भाग करते रहेंगे, खुद काम करते रहेंगे, तब तक पार्टी का विकास नहीं हो पाएगा। ऐसा पार्टी के नेताओं का कहना है, ऐसा कांग्रेसी नेताओं का कहना है। तो सीधे-सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि कांग्रेसी नेता इस चीज़ को तो समझ रहे हैं। कांग्रेस का जी ट्वेंटी थ्री ग्रुप जो बहुत पहले से कह रहा था कि पार्टी में बदलाव होने चाहिए, क्या बदलाव होने चाहिए ये भी प्रस्ताव उन्होंने रखा था, लेकिन उनकी बात पर अमल नहीं किया गया। तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं की किसी बात को माना नहीं जा रहा है, कांग्रेस पार्टी के नेताओं की किसी बात को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है। और ऐसे में यही देखा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं की जो हालत है, जो स्थिति है, वो सीधे-सीधे तौर पर यह बता रही है कि शायद आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से खत्म होती नजर आएगी। क्योंकि कांग्रेस के धीरे-धीरे यही नेता जिस तरह पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं, जिस तरह पार्टी से खुद को अलग कर रहे हैं, माना जा रहा है कि आने वाले वक्त में कांग्रेस एक इतिहास का चैप्टर बन जाएगी, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।